हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel english seekho with narendra में। और मैं आपके लिए आज लेके आया हूँ कुछ बेहतर सेंटेंसेस, कुछ महत्वपूर्ण सेंटेंसेस जो आपकी इंग्लिश में चार चांद लगाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हमारा पहला सेंटेंस है कपड़े सुखा दो। नॉर्मली यूज होता है हमेशा घर में, कपड़े सुखा दो। Put the clothes to dry, यानी कि कपड़े सुखा दो। Put the clothes to dry. वो दबे पांव कमरे में घुसा। He tiptoed into the room. He tiptoed into the room. अगला सेंटेंस है हमारा समय की नज़ाकत को समझो। काफ़ी कॉमनली यूज होता है सेंटेंस भी, समय की नज़ाकत को समझो। Understand the delicacy of time. Understand the delicacy of time. जिद मत करो, डोंट बी स्टबर्न। जिद मत करो, डोंट बी स्टबर्न। मुझसे पंगे मत लो, do not mess with me. Do not mess with me. मुझसे पंगे मत लो। अगला सेंटेंस हमारा, ये फ़ोन कितने का है? How much is this phone. How much is this phone. यह फ़ोन कितने का है? तुम्हारे पास कितने पैसे हैं? How much money do you have. Normal हम कभी पूछते हैं घर में अपने भाई बहनों से या फिर दोस्तों से, तुम्हारे पास कितने पैसे हैं? How much money do you have. कितना टाइम लगेगा? How long will it take. कितना टाइम लगेगा? How long will it take. यानी कि ये भी कॉमन वर्ड है, कॉमन सेंटेंस है जो हम यूज़ करते हैं लगभग डेली। मुझे क्यों घूर रहे हो? मुझे क्यों घूर रहे हो? Why are you staring at me. मुझे क्यों घूर रहे हो? Why are you staring at me. मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ। I welcome you from the bottom of my heart. मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ। I welcome you from the bottom of my heart. यह तो रोज की बात है। It is everyday occurrence. It is everyday occurrence. यह तो रोज की बात है। तुम हमेशा यही कहते हो। That is what you always say. That is what you always. मेरा ऐसा इरादा नहीं था। Such was not my intention at all. मेरा ऐसा इरादा नहीं था। Such was not my intention at all. दादाजी कुछ ऊंचा सुनते हैं। Grandfather is hard of hearing, यानी कि ऊंचा सुनते हैं, कम सुनाई देता मतलब, तो grandfather is hard of hearing. मैं दुविधा में हूँ। I am in dilemma. मैं दुविधा में हूँ। I am in dilemma.
बाकी सब ठीक है। Rest everything is fine. बाकी सब ठीक है। Rest everything is fine. क्षमा करें, मुझे थोड़ी देर हो गई है। Sorry I have got a bit late. मुझे थोड़ी देर हो गई है। Sorry I have got a bit late. क्या आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है? Do you need anything? Do you need anything? क्या आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है? इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। It will not take much time. इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। It will not take much time. यह आप पर निर्भर करता है। It's up to you. यह आप पर निर्भर करता है। It's up to you. तो ऐसे दोस्तों कुछ सेंटेंसेस, बाकी आप इनको बोलिए, प्रैक्टिस कीजिए ताकि आपकी इंग्लिश और बेहतर बन सके। बाकी वीडियो अच्छी लगी दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.